नमस्कार दोस्तों, BENGALURU TRADERS channel में आपका स्वागत है। आज का धमाकेदार धुआंधार एक एक्सपायरी रहा था। पी साइड में जो जो बैठे थे वो मालामाल भी हो गया, लेकिन बहुत लोग सी साइड बैठ के नुकसान भी खाया होगा और पी साइड में जो जो बैठा होगा स्मॉल स्मॉल प्रॉफिट निकाल के उसके बाद मार्केट को देख के पछताया होगा, वो क्या हो गया यार ऐसा करके। लेकिन कुछ नहीं हुआ यार, आप प्रॉफिट में हैं तो प्रॉफिट में रहे, ओवर ट्रेडिंग ना करें। ठीक है, मार्केट गिर गया और आपका पी भी चल गया और बहुत जल्द आप एग्जिट हो गया, लेकिन पी और भी चला। ठीक है, ऐसा सिनेरियो बना। लेकिन जब आप एग्जिट करते हैं ना, वहीं से अगर मार्केट रिवर्स करके पी से सी साइड शिफ्ट हो जाता तो क्या होता। ठीक है, सभी पॉसिबिलिटीज़ को आपको देखना है, उसके बारे में चिंता नहीं करना है। जितना भी प्रॉफिट निकलता है मार्केट में उसको निकाल के चल जाना है। क्या मार्केट में ओवर ट्रेडिंग किया तो भी बहुत नुकसान खाना पड़ेगा, पैनिक एग्जिट करा देगा। कैसा रहा मार्केट हम देखेंगे चार्ट में। 5 मिनट का चार्ट में निफ्टी देखिए, यहाँ पे एक फॉल हुआ, एक कंसोलिडेशन हुआ, उसके बाद एक फॉल हुआ, ओके, उसके बाद थोड़ा ऊपर आ गया। जो मैं यहाँ पे पी साइड एंट्री लिया, यहाँ कहीं पी साइड एंट्री लिया मैं, ओके, कंसोलिडेशन था, नीचे आया, यहाँ तक हम पकड़ पाते थे। लेकिन अगर एग्जिट नहीं हुआ तो ये देखिए आपका स्टॉप लॉस ट्रेल किया तो ओके, स्टॉप लॉस हिट हो गया। स्टॉप लॉस नहीं लगाया सर, ऐसा ही बैठ दिया, ठीक है सर, मत लगाइए। आज का जो मार्केट है एक ट्रेंडिंग डाउन साइड मार्केट था। क्या अगर यहाँ से वो ऊपर चलना शुरू कर दिया तो यहाँ पे आप एंट्री किया है और यहाँ पे जाके रिजेक्शन लेके ऊपर नीचे ऊपर नीचे करके फिर से ऊपर चला गया तो आपका पैसा किधर था? टोटल जीरो तो जरूर बनता क्योंकि आज एक्सपायरी था। सब सिनारियो रहता है। जो आप चार्ट में देखते हैं, ये चार्ट को सभी पॉइंट्स आप कैप्चर नहीं कर सकते क्योंकि बहुत दिक्कत रहता है, क्योंकि एक दो या तीन कैंडल ऐसा बन गया तो आपका कॉन्फिडेंस लो हो जाता है। अगर आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस करते हैं तो स्टॉप लॉस लेना ही है, मिनिमम प्रॉफिट ही मिलेगा आपको, पछताना नहीं है। मार्केट में खुश रहना है, प्रॉफिट थोड़ा थोड़ा कमा के मार्केट से एग्जिट होना है। 1 लाख लगा के 10 लाख बनाने का बहाना छोड़ दीजिए, स्लो एंड स्टडी कीजिए, हीरो जीरो मत के लिए। अगर आपको नहीं आता है किसी और को सुन के हीरो जीरो मत के लिए, क्योंकि वो बोलता है कि ये हीरो बनेगा या जीरो बनेगा, रिस्क आपका ही है। तो पैसा किसका है? पैसा भी आपका ही है। पैसा खत्म हो जाएगा तो रिस्क ऑटोमेटिकली ज़्यादा हो जाएगा, हेल्थ पे भी अपना असर दिखा देगा। कल क्या हो सकता है निफ्टी 50 में? आज तो एक गिरावट देख लिया, कल देखिए क्या हो सकता है। ये एक ग्रीन कैंडल 60 पॉइंट्स का ग्रीन कैंडल बनाया था, सो मार्केट ने थोड़ा रिवर्सल का सिग्नल दिखाया, लेकिन यहाँ पे इमीडिएट रेजिस्टेंस आपको बन रहा है 17,890 और 17,895 ए लेवल में। अगर इसके ऊपर गैप अप हो गया तो इमीडिएटली फिर से 17,900 930 940 तक मार्केट जाके फिर से वहाँ से नीचे आ सकता है। ओके, और उसको भी तोड़ के अगर ऊपर जा रहा है तो मार्केट सीधा 17,980 990 तक मार्केट जाएगा। उसको भी तोड़ दिया तो फिर से आपको 18,000 तक मार्केट जाता हुआ दिखाई देगा। 18,000 को ब्रेक करता हुए भी दिखाई देगा, 18,040 तक जा सकता है मार्केट, वहाँ से भी पलटा सकता है। क्योंकि अभी मार्केट थोड़ा नेगेटिव सेंटिमेंट में चल रहा है कि बैंक ऑफ बड़ौदा में स्कैम हो गया, चाइना में कोविड का कुछ न्यूज़ है, रशिया में कुछ न्यूज़ है कोविड के रिलेटेड, ये सब नेगेटिव इम्पैक्ट तो ज़रूर डाल रहा है। उसके आगे मैं एक बताना चाहता हूँ कि वो नेगेटिव न्यूज़ के साथ जो जो हम प्रॉफिट करके बैठे हैं, प्रॉफिट रिटेलर्स के पास है, उसको लॉक करना चाह रहा है कि हाई में एग्जिट करने का बहुत कोशिश कर रहा है। रिटेलर्स ये सिर्फ प्लान किया है एग्जिट करने के लिए, लेकिन आपका फंड हाउसेस जो है FII DII, ये लोग ऑलरेडी डिसाइड करके माल को निकाल के हायर रेट्स पे हमको चिपका के चला गया है। ठीक है, कल अगर क्या होता है, सिनारियो क्या बनता है, अगर Nifty 50 ऊपर खोल गया तो ऊपर जा सकता है, नीचे खोल दिया तो किधर नीचे कितना जा सकता है, 17,780 या 70 को ब्रेक कर दिया तो सो मार्केट सीधा 17,010 या 20 आके यहाँ पे ऊपर जा सकता है, नहीं तो और भी नीचे जा सकते हैं, तो ज़्यादा फॉल होगा, 17,620 टू 30 तक फॉल हो जाएगा। उसके नीचे आप सोच सकते हैं कितना फॉल हो सकता है, क्योंकि अभी अभी जो मार्केट क्लोज हुआ है 17,857 या 58 में क्लोज हुआ है। ओके, हम 17,022 के बात कर रहे हैं तो कितना ऑलमोस्ट 200 पॉइंट्स का या उससे ज़्यादा का बात कर रहा है यहाँ पे चार्ट में। Nifty में 200 पॉइंट्स का मतलब आप समझ सकते हैं कितना बड़ा होगा। ठीक है, आज तो हो गया, रोज़ ऐसा ही होगा हमको पता नहीं, क्योंकि वो रोज़ सेलिंग में था जब कोरोना फर्स्ट वेव आया था। ठीक है, उसके बाद मार्केट बहुत अच्छा ऊपर रिकवरी किया और अपने आप ऑल टाइम हाई बनाते हुए दोनों इंडेक्स भाग गया। सेंसेक्स हो, Nifty हो, बैंक Nifty हो, सभी इंडेक्स अपना ऑल टाइम हाई लगा के चल रहा है। ओके, प्रॉफिट बुकिंग भी आना है, नीचे भी जाना है और उसके ऊपर थोड़ा दिन के बाद ऊपर भी आना है, यही है मार्केट। ठीक है, सो वन साइडर अगर उड़ रहा है तो उड़ता ही नहीं रहेगा, पंछी भी कंटिन्यूसली नहीं उड़ता है, पंछी भी रेस्ट लेता है। ठीक है, सो ये सोच के चलिए, लेवल्स को मार्क कीजिए Nifty 50 का चार्ट analysis आपके लिए, और सीधा चलते हैं ऑप्शन चेन analysis. कल का ऑप्शन चेन analysis उतना ज़्यादा महत्वपूर्ण आज नहीं रहेगा। कल अगर आप 9:30 बजे आप यहाँ पे आके देखें कुछ contracts change in open interest call side या पुट साइड अगर मिलेगा तो आपको एक क्लियर आइडिया मिलेगा किधर साइड ज़्यादा राइटिंग हुआ है पुट या कॉल, और मार्केट ऑलरेडी 15 मिनट से किधर जा रहा है। सो अगर पुट ले लिया तो ठीक है, पुट ले लिया तो पुट चलेगा, अगर कॉल ले लिया तो कॉल चलेगा, यहाँ पे आपको पता चल जाएगा थोड़ा 15 मिनट्स टाइम के बाद, 10 या 15 मिनट्स। यहाँ पे 17,850 हमारा स्पॉट मनी है एट the money, और यहाँ पे देखिए 25,500 कॉन्ट्रैक्ट खड़ा हुआ है 17,800 में, थोड़ा सपोर्ट देखिए। उसके नीचे भी सपोर्ट है, यहाँ पे 19,900, 20,700, 27,000, आपको दूर दूर strike price, okay, almost 100 strike price का डिफरेंस में आपको मिल रहा है सपोर्ट। ओके, ये फाइनल नहीं है क्योंकि अभी इनिशियल बिल्डिंग है, कॉल राइटिंग और पुट राइटिंग अभी अभी हो रहा है। अगर कॉल राइटिंग का सोचिए तो यहाँ पे 10,000 है in the money call writing में 17,800। ओके, यहाँ पे 17,800 है, ऑपोजिट में 25,500 है। सो इसलिए मार्केट 17,800 या 850 के ऊपर क्लोज करने का पूरा मौका ले लिया। लेकिन ऊपर भी आप देख सकते हैं 17,900 में 17,600 करीब करीब कॉन्ट्रैक्ट ओपन हुआ है, वहाँ पे 17,116 यहाँ पे एडिशन हुआ है। उसके बाद यहाँ पे देखिए महा रेजिस्टेंस 18,000 वैल्यू, सो 60,299 है, 50,374 एडिशन हुआ है। यहाँ पे 18,000 आपको एक महा रेजिस्टेंस बनता हुआ दिखाई देगा। इसको ब्रेक करना ही है तो गैप अप ओपन करना ही करना है, 200 पॉइंट गैप अप हो जाना है तभी ठीक रहेगा। वहाँ पे अगर नीचे आया तो भी हम सेलिंग साइड बेच सकते हैं, लेकिन फ्लैट ओपन हो गया, थोड़ा नीचे ओपन हो गया तो कंफ्यूजन क्रिएट कर देगा कि नीचे जाएगा या यहाँ से रिवर्सल मारेगा। अगर ओपन में वो ओपन हो गया, हाई में ओपन हो गया तो वो भी हमको क्वेश्चन मार्क करेगा कि इतना हाई में ओपन हो गया, आपको पहले ही पता था, लेकिन स्टॉप लॉस किधर रखना है, ट्रेलिंग किधर रखना है, ऐसा बहुत हमको इंक्वायरीज आ जाएगा। <clears throat> वो भी ना ज़्यादा ठीक नहीं रहेगा। सीधा चलते हैं बैंक निफ्टी में। बैंक निफ्टी में भी सेम हाल है, आप जो चार्ट देखते हैं निफ्टी में वही चार्ट आपको बैंक निफ्टी में भी देखने का मिलेगा। थोड़ा ऊपर खोल के सीधा नीचे आ गया। यहाँ पे तो हमको बहुत प्रॉफिट हुआ बैंक निफ्टी में, लेकिन बहुत कम इन्वेस्ट किए थे क्योंकि आज वीकली और मंथली एक्सपायरी थे। ट्रेंडिंग मार्केट है, ओके, मिस हो गया एक बार, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं, आपका पास पैसा है अपना, आपका टारगेट क्या है, डेली 3000 टू 5000 कमाना, वो काम कीजिए बस। Okay, so levels to levels हम चेंज करके मार्क किए हैं, नया लेवल्स यहाँ पे आप नोट डाउन कर सकते हैं कौन सा रेजिस्टेंस और सपोर्ट। यहाँ पे क्लोजिंग बेसिक्स में 39,508 में क्लोज हुआ है या 9 में क्लोज हुआ है, ये 39,500 के ऊपर ही रखा गया मार्केट, थोड़ा कॉन्फिडेंस दिखाने के लिए रिटेलर्स को। अगर रिटेलर्स कॉन्फिडेंसली बाइंग शुरू कर देते हैं तो FII DII cell करके आपका वैल्यू नुकसान कर देगा, फिर से मार्केट नीचे लाके।
ठीक है। सो देख के काम कीजिए, लेवल्स टू लेवल्स आप नोट भी कर सकते हैं किधर से क्या होगा। अगर ऊपर साइड ब्रेकआउट होगा तो ऊपर साइड आपको अच्छा खासा मूवमेंट मिलेगा, नीचे साइड ब्रेक हुआ तो नीचे साइड आपको अच्छा खासा मूवमेंट मिलेगा। सो 38,700 या 800 तक हम बात कर रहे हैं, अभी अभी 39,500 है। सो हम कल भी हमारा वीडियो में बोला था कि बैंक निफ्टी को 1000 पॉइंट या 800 पॉइंट ये कुछ भी नहीं है, बहुत छोटा छोटा रिस्क है। इसके बाद हम सीधा चलते हैं हमारा option chain analysis bank Nifty का नेक्स्ट एक्सपायरी का। ज़रूरत नहीं है आज ही देखना है कि आपको थोड़ा सा आइडिया मिल जाएगा और किधर साइड आप अगर यूएस मार्केट और एशियन मार्केट को चल के SGX Nifty को देखते हुए चलते हुए देख के यहाँ पे अगर आ गया तो एक आइडिया मिल जाएगा आपको किधर क्या हो सकता है। Okay, so addition of put rating या call writing, change in open interest किस साइड ज़्यादा लगेगा ये आपको अंदाज़ा लग जाएगा। ओके, 39,500 जो है ये एट the money है। यहाँ पे आप देख सकते हैं 10,600 कॉन्ट्रैक्ट ऐड हुआ है चेंज इन ओपन इंटरेस्ट में 17,420, very good number 420। So वहाँ पे ये बिल्डअप हुआ है और कॉन्ट्रैक्ट वहाँ पे खड़ा हुआ है। उसके ऑपोजिट आप देख सकते हैं 15,400, लेकिन एडिशन 15,200 हुआ है। ये कुछ सोचने का बात रहेगा और उतना ज़्यादा रेजिस्टेंस कहीं भी नहीं बिल्ड हुआ है। यहाँ पे 27,800 करीब करीब और 26,000 एडिशन हुआ है, वो है 40,000 साइकोलॉजिकल लेवल। ओके, सो नीचे आपको 17,000 अगर ये सपोर्ट जोन है 39,500 जो साइकोलॉजिकल फिगर है, अगर गैप डाउन भी हो गया तो मैक्सिमम आपको रिटर्न किधर से मार सकता है, मैक्सिमम 39,000 आसपास में मार्केट रिवर्स हो सकता है, क्योंकि वहाँ पे भी 15,000 कॉन्ट्रैक्ट अभी अभी ओपन है। ओके, सो ये था आपका technical analysis, चार्ट एनालिसिस और option chain analysis Nifty bank Nifty के लिए। दोस्तों एक रिक्वेस्ट है कि हमारा एफर्ट्स वैसा ही चल जाना नहीं है कि मार्केट में हम लोग अगर पैसा बर्बाद करके एग्जिट होता है ना, वैसा नहीं करना है। तो मोबाइल ट्रेडिंग जो करता है, ऑनलाइन ऐप में जो ट्रेडिंग करता है, उसके लिए हम ट्रेनिंग बनाते हैं। 3 दिन का वर्कशॉप रहता है, 3 दिन का वर्कशॉप भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो आपको हर तरफ मदद आपको मिलेगा। यहाँ पे क्या होता है कि अगर आपको डायरेक्शन पता करने में थोड़ा दिक्कत आ गया तो भी आप घबरा के अपना जो क्या है ट्रेड जो है बंद कर देते हैं लॉस में, वैसा नहीं करना है। एवरेजिंग किधर करना है, एग्जिट किधर करना है, ये सब आपको सिखा दिया जाएगा वर्कशॉप में। सो वर्कशॉप ज्वाइन कर सकते हैं, नहीं तो पेड ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, नहीं तो हमारे साथ आपको काम करना है तो हमारा लिंक जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है ज़ीरोधा का लिंक, वो ज़ीरोधा का लिंक लेके आप हमारे साथ ज़ीरोधा अकाउंट खोल के फ्री 1 साल तक आपको मुफ्त में जो फ्री में मिलेगा।
ओके, फ्री में आपको ऑप्शन प्रीमियम कॉल्स मिलेगा, उसमें आप काम करके पैसा बना सकते हैं। दोस्तों हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, लाइक सब्सक्राइब और कमेंट करना मत भूलिए। आपका मदद, आशीर्वाद और प्यार विश्वास हम पर सदा रहे। हम साउथ से हैं, बेंगलुरु से हैं, तो हिंदी में हम समझा रहे हैं, तो थोड़ा आपका प्यार और विश्वास हमारा ऊपर, हमारा जो वीडियो है उसको लाइक कमेंट कर दीजिए, अपना दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, हमको और लोगों को तक पहुंचा दीजिए। ये एक रिक्वेस्ट करते हुए हम ये वीडियो यहीं पे बंद करते हैं दोस्तों। जय हिंद, जय।